हाय गाइस, मैं JUGAL ARYA आप सभी के सामने एक और नया ले, वीडियो लेकर आया हूँ। आप सभी के सामने मैं blueprint 2020-21 का हायर सेकेंडरी कक्षा 10वीं के सभी विषयों के ब्लूप्रिंट के बारे में समझाने वाला हूँ। इस ब्लूप्रिंट में किस प्रकार के अंकों का विभाजन किया गया है, कौन से विषय में कितने कितने अंक आएंगे, ये कक्षा 10वीं के लिए है, एमपी बोर्ड के लिए, जिनमें अधिकतर लागू होने वाले विषय जैसे कि किसी के पास सामान्य हिंदी है, जैसे यहाँ पर अधिकतर बच्चों के पास सामान्य हिंदी है, विशिष्ट हिंदी होती है, तो विशिष्ट हिंदी जो हिंदी मीडियम के बच्चे होते हैं उनके लिए विशिष्ट हिंदी है, तो वो विशिष्ट हिंदी आपके सामने मैं लेकर आया हूँ, यानी कि सभी सब्जेक्ट सभी विषय के। मैं आपके सामने थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ कि ये कक्षा 10वीं का ब्लूप्रिंट है जो कोविड की वजह से इसको घटाया या बढ़ाया गया है, और जो 100 न-, अंक के सभी प्रश्न पत्र हिंदी में रहेंगे, जो कि हिंदी का मैं आपके सामने उपस्थित हूँ। हिंदी जो कि विशिष्ट है, विशिष्ट हिंदी है जो कि हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए विशिष्ट हिंदी होती है। अब यहाँ पर हम देखते हैं इसमें इकाईवार अंक का आवंटन किया गया है, जैसे पद्य साहित्य का इतिहास यानी रीतिकाल एवं आधुनिक काल, जो कि आपके हिंदी की सीरीज में उसी सीरीज में कहीं पर भी मिल जाएंगे, जिसके अंदर पद्यखंड होता है। इसके कहने का मतलब कुल टोटल जो इसकी इकाई दी हुई है, इस इकाई एक में से इकाई एक पद्य साहित्य का इतिहास और पद्यखंड, गद्यखंड और व्याकरण, इसके अंतर्गत हमें टोटल क्वेश्चन रहेंगे 34 अंक के। अब 34 अंक में से देखा जाए तो यहाँ पर इस खंड में से 10 प्रश्न वस्तुनिष्ठ रहेंगे, यानी कि एक शब्द में उत्तर हो सकते हैं, सही विकल्प हो सकते हैं, खाली स्थान हो सकते हैं, ये 10 अंक के रहेंगे। अब इन सभी में से मिला के, जैसे विनय के पद, कवितावली, सौंदर्यबोध, नीति अष्टक या गद्यखंड में से मैं और मेरा देश, महापुरुष, सहायक वचन में से लोक संस्कृति, रेखा, नर्मदा, शल्य, इकाई एक में तीनों खंडों में से गद्य, पद और यहाँ पर सहायक वचन में से मिलाकर टोटल प्रश्न का अंकों का आवंटन किया गया है, जो कि जिसमें से 3 अंक के प्रश्न 4 रहेंगे 3 अंक के, और 4 अंक के प्रश्न 3 रहेंगे। यदि हम बोला जाए कि इसमें से 5 अंक का प्रश्न नहीं आएगा। इसी प्रकार इकाई एक में यह खंड आवंटित किए गए हैं या दिए गए हैं। अब इकाई 2 पे आते हैं तो इकाई 2 में गद्य की विधा से संबंधित विकास क्रम जैसे रीतिकाल, आधुनिक कालीन के सभी के बारे में, और पद्य में से बादलों को घिरते देखा, वीरों का कैसा होगा वसंत और कबीर की सखिया। गद्य में से गेहूं और गुलाब, मेरे <clears throat> गांव की सुख शांति किसने ली, मातृभूमि का मान और सहायक वचन में से 2 अध्याय। अब ये टोटल आपको इकाई 2 में से 31 अंक, जिसमें से इसमें भी मतलब कहने का मतलब उस वाले खंड में इकाई 1 में भी 10 अंक के ऑब्जेक्टिव और इसमें भी 10 अंक के ऑब्जेक्टिव, 3 प्रश्न 3 अंक के और 4 प्रश्न 4 अंक के। अब आगे बढ़ते हैं इसी प्रकार से, इसी क्रम को आगे बढ़ाते हैं। इकाई 3 में भी यही पार्ट दिए गए हैं, जो कि आप देख सकते हैं आसानी से, इसमें भी 10 अंक के ऑब्जेक्टिव, यानी कि हर इकाइयों में से 10-10 अंक के ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं, जिसके अंतर्गत ऑब्जेक्ट के अंतर्गत या तो विकल्प हो सकते हैं या खालिस्तान, सही जोड़ी या सही विकल्प भी हो सकते हैं। अब इसका थोड़ा सा मैं इस वाले पेपर का निर्देश पढ़ देता हूँ। कुल अंक दिए गए हैं इसमें 100, टोटल मिला के 30 अंक के आपके ऑब्जेक्टिव हो जाएंगे।
और इसी प्रकार तीन तीन अंक के आपके प्रश्न हो जाएँगे, फिर चार चार अंक के प्रश्न हो जाएँगे। अब विषय से संबंधित आधारभूत जानकारी प्रश्न जिनके आधार पर इकाई एवं विषय का वस्तु नियत की गई पूछे जा सकते हैं। नंबर दो, अब वस्तुनिष्ठ अंक जो ऑब्जेक्टिव तीस प्रतिशत यानी कि तीस अंक के आने वाले हैं एक एक अंक के। विषय पर आधारित प्रश्न सब्जेक्टिव यानी कि तीस प्रतिशत यानी कि तीन अंक के प्रश्न पिचहत्तर से लगाकर सत्तर शब्द में अब तीन अंक के प्रश्न दिए जाएँगे। अब विश्लेषण आत्मक प्रश्न जो कि चालीस प्रतिशत दिए गए हैं, जो चार प्रश्न यानी कि कह सकते हैं हम एक एक अंक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे आपके तीस, एक एक अंक के, इसी प्रकार तीन अंक के हो जाएँगे और चार अंक के। विषय पर आधारित एवं विश्लेषणात्मक प्रश्नों का विकल्प इस प्रकार होगा, यदि पाँच प्रश्न दिए गए हैं तो उनमें से टोटल आपको तीन हल करने हैं और छः दिए गए हैं तो उसमें से चार, ये आपके सामने हमने रखा। इसी प्रकार से जिनके पास सामान्य हिंदी यानी कि इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों का भी क्रम आपको दिया गया है, आप आसानी से इसको देख सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तीन घंटे का आपका प्रश्न पत्र रहेगा और ये कोविड की वजह से कम ज़्यादा किया गया। इसमें भी पूरा का पूरा ऐसे ही विश्लेषण किया गया है। यदि आपको पाँच प्रश्न आते हैं तो उसमें से तीन हल करने हैं और छः प्रश्न आते हैं तो उसमें से चार हल करने हैं। अब आगे हम बढ़ते हैं अगले विषय की तरफ। अंग्रेजी विशिष्ट इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए अंग्रेजी विशिष्ट होती है तो उसके बारे में आपको पूरा का पूरा दे दिया गया है। आप स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ पर भी वैसा का वैसे निर्देश दिया गया है, पाँच अंक वाला, ऑब्जेक्टिव वाला और कितने शब्द में। अब अंग्रेजी सामान्य हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए मैं विशेष आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, यानी कि इसमें भी इकाइयाँ का आवंटन किया गया है। इकाई तीन दो एक जैसे विपरीत क्रम में, जैसे मान लो इकाई तीन की बात कर दी, इसके अंदर लेसन दिए गए हैं आपके वन टू थ्री फोर, इस इकाई के अंदर तीसरी इकाई के अंदर वन टू थ्री फोर यानी कि इकतीस अंक इसमें बताए गए हैं, जिसमें से टोटल हर विषय की बात करते हैं हम तो दस दस अंक के ऑब्जेक्टिव इस बार पाँच नंबर के ऑब्जेक्टिव बढ़ाए गए हैं। इन टोटल पार्टों में से टेंस में से ऑब्जेक्टिव जैसे टेंस, डिटर्मिनेशन, सब पोएम, टेक्स्ट, क्वेश्चन वगैरह, इनके अंदर से तीन नंबर और चार अंक के प्रश्न आने वाले हैं। इकाई दो में से भी दस नंबर के ऑब्जेक्टिव, इकतीस नंबर का टोटल रहेगा और इकाई तीन में से भी आपके जो पार्ट महाराणा प्रताप वगैरह के दिए गए हैं, द पॉट ऑफ गोल्ड, इन, इन सभी को एक्सप्लेन कर देते हैं और आपके सामने इसी प्रकार से सभी आने वाले हैं। टोटल हंड्रेड, जिनमें से थर्टी अंक के आपके, तीस अंक के आपके ऑब्जेक्टिव रहेंगे। ये भी ऐसा कैसा ही है, पाँच अंक के प्रश्न यदि दिए हुए होते हैं तो पाँच अंक के प्रश्न में से आपको तीन हल करने अटेंड करने हैं और छः प्रश्न में से आपको चार, यानी कि सबसे बड़ा क्वेश्चन इसमें रहेगा चार अंक का। अब देखते हैं संस्कृत, तो संस्कृत विषय में भी हम देखते हैं तो विशिष्ट होती है, हमारे पास विशिष्ट नहीं है, आप जब भी फिर इनको देख सकते हैं, दिशा निर्देश दिए गए हैं। और फिर इसके बाद आती है सामान्य संस्कृत। सामान्य संस्कृत में संधि, समास, ये सभी आपके तीस अंक के आने वाले हैं। तीस अंक के यानी कि <coughs> एक अंक के ऑब्जेक्टिव इनके अंदर से भी बनेंगे कितने, टोटल मिला के टोटल तीस अंक के ऑब्जेक्टिव बनेंगे, एक एक नंबर के प्रश्न।
तो यहाँ पर वस्तुनिष्ठ में बताया गया है कि वस्तुनिष्ठ के अंदर वस्तुनिष्ठ में आएगी संधि, समास, प्रत्यय, पाठांगत, धातु और शब्द रूप, रिक्त स्थान, युग्म और विलोम, पर्याय। तो इसी प्रकार से कुल मिला के तीस अंक के ऑब्जेक्टिव हो जाएँगे। निबंध की बात करते हैं तो तीन अंक की प्रश्न दस आएँगे, संस्कृत के अंदर तीन तीन नंबर के दस प्रश्न बनेंगे और चार चार नंबर के भी दस। तो कुल मिलाकर यहाँ पर तीस और चालीस सत्तर और तीस नंबर के ऑब्जेक्टिव दिए हो जाएँगे आपके सौ। अब आगे बढ़ते हैं, दिशा निर्देश इसी प्रकार से दिए गए हैं कि कौन से प्रश्न कितने शब्द में लिखने हैं। तो पांचवा और छठे में यदि पाँच प्रश्न दे तो हमें तीन हल करने और वो तो निर्देश के अनुसार हमें हल करने। अब ये हमारे काम का नहीं है उर्दू, तो उर्दू किसी के पास नहीं है। फिर सामान्य उर्दू ये भी नहीं है हमारे पास। अब <coughs> मराठी भी नहीं होती है, गुजराती भी नहीं, तो इस आप नॉर्मली देख सकते हैं। सिंधी भी नहीं है, सिंधी को भी हटा देते हैं। यहाँ पर देखते हैं पंजाबी जनरल, ये भी नहीं है हमारे पास। हाँ, अब साइंस पे आते हैं। साइंस के अंदर ध्यान से समझते हैं, व्यक्ति या बच्चों को ऐसा लगता है ये सत्तर अंक का पूछा जाएगा, इसके अंदर प्रैक्टिकल होते हैं और बाकी अभी तक हमने जो बताया सभी हंड्रेड हंड्रेड के रहेंगे। सबसे पहले हम आपको ध्यान से समझा देते हैं कि इसमें किस प्रकार से प्रश्न आने वाले हैं। तो इसका थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है आपको साइंस के बारे में। ये भी आपका ब्लूप्रिंट है 2020-21, केवल और केवल 2020-21 के लिए, क्योंकि कोविड की वजह से इसको नए रूप प्रदान किए गए हैं। तो तीन इकाइयों में बांटा गया है विज्ञान को। तीन इकाइयों में किस प्रकार, पहली इकाई में पहला पार्ट यानी रासायनिक अभिक्रिया में समीकरण, दूसरी में अम्ल एवं क्षार लवण, धातु अधातु, कार्बन, यौगिक और तत्व के बारे में। तीसरी इकाई में भी अगले पांच पार्ट बताए गए हैं, आपको नाम दिया, और चौथी इकाई में भी पांच, तो कुल मिलाकर पंद्रह पार्ट हमारे पास दिए गए हैं। अब पंद्रह के अंदर हम देखते हैं तीन इकाइयों में बांटा गया, हर इकाई में से इन पांचों पार्ट में से कॉमन कॉमन रूप से क्या निकाला जाएगा, इन पांचों पार्टों को टोटल पढ़ना है आपको। इनके अंदर से ही आठ ऑब्जेक्टिव देंगे। कितने ऑब्जेक्टिव प्रश्न देंगे, हर इकाइयों में से आठ आठ, तो कुल मिला के इन पांचों पार्ट में से इकट्ठे ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं। इसी प्रकार से इन पांचों पार्ट में से दो अंक, तीन अंक के दो प्रश्न आने वाले हैं और इन्हीं पांचों अध्याय में से आपको चार अंक के तीन प्रश्न आने वाले हैं। अब आगे बढ़ते हैं अगली इकाई की तरफ। तो इकाई दो में से भी इसी प्रकार से पांच अध्याय दिए गए हैं। इन पांचों में अंदर से आठ अंक के ऑब्जेक्टिव यानी कि एक एक अंक के जो आठ नंबर के ऑब्जेक्टिव बनेंगे वो, और इनमें से तीन अंक के तीन प्रश्न और यहाँ से चार अंक के आपके तीन प्रश्न बनेंगे। टोटल मिला के उन्नीस अंक का आपका बनेगा इसके अंदर से। अब तीसरी इकाई पे बढ़ते हैं। तो तीसरी इकाई में से हमारे पास दिए गए हैं पांच अध्याय। पांच अध्याय में से भी आठ अंक यानी आठ थ्री चौबीस अंक के आपके ऑब्जेक्टिव रहेंगे। इसके अंदर से तीन तीन अंक के प्रश्न रहेंगे, वो भी इन पांचों अध्याय में से कॉमन। अब ऐसा नहीं स्पेशल में बोला गया है कि तीसरे पार्ट में से इतने नंबर का या चौथे पार्ट में से, तो इसी प्रकार इकाई वाइज। तो टोटल हमारे पास दिए गए हैं अस्सी अंक के और बीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल रहेगा। इसका निर्देश भी इसी प्रकार से दिया गया है। पाँच प्रश्न होते हैं तो किस प्रकार से हल करने हैं। अब हम देखते हैं सोशल साइंस का, सामाजिक विज्ञान का। सामाजिक विज्ञान में भी केवल विज्ञान को छोड़कर सभी विषयों में तीस तीस अंक के ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं, दस दस। इसी प्रकार इसमें भी पाँच अध्याय दिए गए हैं आपके। अध्याय पाँच में से हम देखते हैं चार अंक के प्रश्न दिए हैं, तीन अंक के और ऑब्जेक्टिव दस अंक के दिए हैं। अब आ इकाई फर्स्ट में आपके छः पार्ट दिए गए हैं, छः पार्टों के नाम लिखे गए छः, इन छः के अंदर से ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं और इसी प्रकार से चार, तीन अंक के प्रश्न आपके पाँच आएँगे और चार अंक के प्रश्न आपके पाँच आएँगे। इसी प्रकार से टोटल मिला के पैंतालीस अंक का इकाई एक बनेगा। अब इकाई दो पे आते हैं, इकाई दो में चार अध्याय दिए गए, चार अध्याय में से भी मिला के ही ऑब्जेक्टिव आपके दस आएँगे या हम बोल सकते हैं खालिस्तान भी हो सकते हैं इसके अंदर से, जोड़ियाँ भी हो सकती है, एक शब्द में उत्तर भी या सत्य असत्य भी या वस्तुनिष्ठ वैकल्पिक प्रश्न भी हो सकते हैं। इकाई तीन में से भी दस अंक के ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं और तीन नंबर और चार नंबर के आपके दो दो प्रश्न इसके अंदर से बनेंगे। टोटल हमने पढ़ लिया, अब कितने अंक का बना आपका, सौ अंक का ये प्रश्न पत्र बना, निर्देश उसके नीचे दिए गए। अब हम देखते हैं मैथमेटिक्स की तरफ। तो ये कक्षा दसवीं का मैथ्स का ब्लूप्रिंट है। मैथ्स को बड़े ध्यान से समझते हैं। सभी प्रश्न पत्र में तीस घंटे का रहेगा। इसमें भी यानी अभी तक हमने निष्कर्ष यहाँ निकाला इन, इन प्रश्नों को या इन प्रश्न पत्रों के ब्लूप्रिंट को देखने पर कि टोटल इकाइयों का आवंटन जब किया उनने तो टोटल के अंदर तीन इकाई बताई। अब तीन इकाई में किसी में चार पार्ट या किसी में पांच पार्ट भी बनाए गए हैं, तो इसके अंदर पे आपको पांच पार्ट दिए गए हैं। यानी कि पहला अध्याय आपका वास्तविक संख्या, बहुपद, द्विचर रेखीय समीकरण, द्विघात समीकरण या समांतर श्रेणी, इन सभी के अंदर से मिलाकर तीस अंक के ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं। सभी यानी कि हर विषय में से तीस अंक के अब ऑब्जेक्टिव बनाएंगे। थोड़ा सा सरलीकरण किया गया है। दस नंबर के ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं इकाई एक में से और तीन अंक की जो प्रश्न दिए गए हैं, तीन नंबर के जो प्रश्न दिए गए हैं वो तीन प्रश्न आएंगे और चार अंक के जो प्रश्न दिए गए वो चार अंक के आने वाले हैं। अब इकाई दो पे आते हैं तो इकाई दो में अगले त्रिभुज, निर्देशांक ज्यामिति, त्रिकोणमिति परिचय, त्रिकोणमिति अनुपात व अनुप्रयोग या फिर वृत्त। अब हम ये इकाई तीन दो के अंदर ये अध्याय रखे गए हैं जिसमें से दस एक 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 अंक के प्रश्न आएंगे, यानी कि वैकल्पिक प्रश्न रहेंगे, ऑब्जेक्टिव प्रश्न। तीन अंक के तीन प्रश्न रहेंगे और यहाँ पर देखा जाए चार अंक के भी तीन प्रश्न रहेंगे। अब हम देखते हैं इकाई तीन की तरफ। तो इकाई तीन में अध्याय जो इकाई तीन आपकी बताई गई है इसके अंदर से हम बताएंगे ध्यान से आपको रचनाएं, वृत्तों के से संबंधित क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल, सांख्यिकी एवं प्रायिकता। अब इसमें बनाया गया है जिसके अंदर से दस अंक के ऑब्जेक्टिव रहेंगे और तीन अंक के चार प्रश्न रहेंगे। इसी प्रकार से चार अंक के तीन प्रश्न। अब थोड़ा सा मैं आपको प्रश्न को क्लियर कर देता हूँ। यदि हम जोड़ते हैं दस दस नंबर के ऑब्जेक्टिव प्रश्न तो ये बनेंगे आपके तीस और एक एक अंक का इसका अंक रहेगा। और तीन तीन अंक के प्रश्न तीन यहाँ पर रहेंगे इकाई फर्स्ट में से, तीन इकाई फर्स्ट के रहेंगे और तीन ही इकाई सेकंड के रहेंगे और चार आपके इसके रहेंगे। तो दस प्रश्न टोटल हमारे रहेंगे तीन तीन अंक के, तो इसका टोटल मिला के बनता है तीस अंक और चार चार अंक के आपके रहेंगे चार प्रश्न, तीन यहाँ पर सात हो जाएंगे और तीन यहाँ पर आपके हो जाएंगे तीन दस। तो इसी प्रकार दस अंक के दस प्रश्न तो आपके रहेंगे तीस अंक के, तीन तीन अंक के और दस ही प्रश्न आपके चार चार अंक, तीस और चा, चालीस हमारे सत्तर बनते हैं और सत्तर में ऑब्जेक्टिव तीस के बनते हैं। तो इसी प्रकार से हमने पूरे की पूरी जानकारी सभी अंक के सभी प्रश्न के बारे में हमने समझी, ध्यान से पढ़ी और सभी की पीडीएफ आपके सामने प्रोवाइड की। अब यदि आपको हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे दोस्तों या आपके दोस्तों साथियों के पास अवश्य साझा करें, शेयर करें, हमारे चैनल की सदस्यता लें, सब्सक्राइब करें, लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि नए वीडियो की अपडेट्स आपके सामने में जल्द से जल्द प्रोवाइड कर सकूं। जय हिंद दोस्तों।